दोस्तों, हल्दी हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। बाकी कोई भी चीज मिले ना मिले, लेकिन हर घर के किचन में हल्दी बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, क्योंकि इसे मसाले के रूप में हर सब्जी में इस्तेमाल करते हैं। ये हमारे इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छी होती है, चेहरे को सुंदर बनाने के लिए बहुत अच्छी होती है। इसी वजह से आपने देखा भी होगा शादियों में इसका इस्तेमाल भरपूर होता है। पूरे शरीर में हल्दी का लेप लगाया जाता है, इससे पूरी स्किन ग्लो करती है। आयुर्वेद में भी हल्दी को हेल्थ के लिए बहुत ही गुणकारी माना गया है। बहुत सी बीमारियों में इसका इस्तेमाल सालों से करते आ रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि ऑल ओवर बॉडी के लिए हल्दी बहुत ही फायदेमंद है। यह हमें बहुत सारी बीमारियों से बचाती है। आइए जानते हैं इस गर्मी के मौसम में किस तरह से हल्दी वाला दूध बनाना है और इसे कैसे कंज्यूम करना है। दोस्तों, एक गिलास दूध में आपको आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल देनी है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हल्दी का इस्तेमाल सिर्फ आधी छोटी चम्मच ही करना है और इसे पाँच से सात मिनट के लिए उबालना है। जब ये गुनगुना रह जाए तब अगर आप इसमें स्वाद के लिए मीठा डालना चाहते हैं तो शहद या फिर मिश्री ऐड कर लें। याद रखें कि गर्म दूध में आपको शहद नहीं मिलाना है। आप इस गर्मी के मौसम में मिलाना चाहते हो तो मिश्री मिलाइए, सबसे बेस्ट है। इस दूध का सेवन आपको रात को सोने से आधा घंटा पहले करना है। चलिए, इस तरह अगर आप हल्दी वाला दूध पी लेते हैं तो इससे क्या-क्या फायदे होते हैं जरा विस्तार से देखते हैं। दोस्तों, हल्दी के अंदर करक्यूमिन नामक एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिसकी वजह से इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज पाई जाती है, जिस वजह से सीजनल बीमारियां जैसे कि थोड़ा सा मौसम चेंज हो गया तो किसी को सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है, वायरल फीवर हो जाए, तो ऐसे में हल्दी वाला दूध बहुत फायदा करती है। यह रिकवरी को फास्ट कर देता है। हल्दी दूध का सेवन करने से गला भी अच्छा रहता है। अगर आपके गले में तकलीफ है, खराश है, तो इसे जरूर पिएं। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो डाइजेशन सिस्टम को मजबूत करने के लिए भी हल्दी दूध बहुत फायदेमंद है। पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं जैसे गैस, पेट में दर्द, एसिडिटी, पेट में कीड़े, ये सारी ही प्रॉब्लम कुछ ही समय में खत्म हो जाती है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि जब भी हमें कहीं चोट लगती है तो घर के बड़े बुजुर्ग हमें हल्दी वाला दूध पीने की सलाह देते हैं, क्योंकि हल्दी वाला दूध एंटीफंगल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी होती है। सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या हो तो हल्दी दूध से बेहतर कोई ऑप्शन है ही नहीं। इसके सेवन से सर्दी खांसी को जड़ से खत्म किया जा सकता है। इसके अलावा ऑफिस से जब घर लौटते हैं तो दिन भर का तनाव भी अपने साथ लेकर आ पाते हैं, है ना। तो ऐसे में स्ट्रेस और टेंशन को खत्म करने के लिए भी आप हल्दी वाला दूध पी सकते हैं। ये बहुत फायदा करता है। हल्दी वाला दूध स्ट्रेस हार्मोन्स को पैदा होने से रोकता है। आप एक से दो महीने हल्दी वाला दूध पीकर देखिए, आपको स्ट्रेस या फिर टेंशन होगा ही नहीं।
बहुत लोग अपने स्किन को ब्राइट करना चाहते हैं। कुछ लोगों का रंग टैनिंग की वजह से काला पड़ जाता है। सुबह की धूप में निकलने से हमारा रंग काला हो जाता है, टैन हो जाता है। तो अगर आप हल्दी वाला दूध पियेंगे तो आपके चेहरे पर नेचुरली ग्लो करेगा। मार्केट में मिलने वाले जो क्रीम आप यूज करते हैं चेहरा गोरा करने के लिए, उससे कहीं ज्यादा इफेक्टिव होता है ये हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध आपकी खून को साफ करेगा। पिंपल्स, दाग धब्बे, रिंकल्स यानी कि चेहरे में आने वाली झुर्रियां भी गायब हो जाएंगी। साथ ही साथ आपकी स्किन को भी निखारने का काम करेगा। हल्दी वाला दूध दोस्तों मांसपेशियों के दर्द, जोड़ों में दर्द, हड्डियों का दर्द या फिर आपको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, साथ ही साथ बॉडी में स्वेलिंग है तो उसे दूर करने में हेल्प करता है। आपके बोन्स को मजबूती देगा। वहाँ की जो मांसपेशियां हैं, लिगामेंट्स हैं, जोड़ों के बीच आपने देखा होगा कुशन होता है, लुब्रिकेंट होता है। अगर ये चिकना पदार्थ घिस जाए तो जोड़ों में भयंकर दर्द होता है। चलते वक्त पैरों में, जोड़ों में लचक पड़ती है, तो उनके लिए भी हल्दी वाला दूध बहुत फायदेमंद है। जोड़ों से ग्रीस को सूखने नहीं देता, ग्रीस यानी कि लुब्रिकेंट को बनाए रखता है। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो डायबिटीज के पेशेंट के लिए भी हल्दी दूध फायदा करता है। जिनका शुगर लेवल बढ़ा हुआ है, हर रोज उनको हल्दी वाला दूध पीना चाहिए। लेकिन यहाँ पर दूध का इस्तेमाल आपको फैट फ्री वाला ही करना है। गाय का फैट फ्री दूध इस्तेमाल कीजिए, इससे शुगर लेवल आपका नहीं बढ़ेगा बल्कि आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा। इसके अलावा दोस्तों ये आपके दिमाग को कूल करता है। इसके अंदर एक केमिकल होता है जो आपके स्ट्रेस लेवल है उसको कम करेगा, डिप्रेशन को कम करेगा, मन को शांत रखता है, जिससे रात को नींद बहुत अच्छी और गहरी आती है। अगले फायदे की बात की जाए तो यह महिलाओं के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, खासकर जिनको पीरियड्स के समय फ्लो कम आता है, दर्द ज्यादा रहता है, उनके लिए भी हल्दी दूध बहुत फायदेमंद है, क्योंकि यह पीरियड के फ्लो को भी बढ़ाता है और एब्डोमिनल पेन होता है उसमें आराम दिलाता है। इसके अलावा ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली महिलाओं के लिए भी यह फायदेमंद है, क्योंकि यह बॉडी में मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाएगा। अगले फायदे की बात की जाए तो ये मोटापे को भी कम करता है दोस्तों। मोटापे का कारण आपका मेटाबॉलिज्म रेट का कम होना होता है, जैसे कि आप जानते भी हो, आप जो कुछ भी खाओगे वो एनर्जी में कन्वर्ट नहीं हो रहा है बल्कि चर्बी के रूप में तब्दील हो रही है। तब इस चर्बी को गलाने के लिए क्या करना पड़ेगा? मेटाबॉलिज्म प्रोसेस को बूस्ट करना पड़ेगा, इसे बढ़ाना पड़ेगा। इसके लिए हल्दी वाला दूध पीजिए। आपको सिर्फ रात को रोजाना हल्दी वाला दूध पीना है। इस तरह आप हल्दी वाला दूध पियेंगे तो मोटापा धीरे धीरे आपका कम होता जाएगा। चलिए, ये तो दोस्तों haldi doodh ke fayde हो गए हैं। अब जानते हैं कि किन लोगों को हल्दी वाला दूध नहीं पीना चाहिए। जो लोग खून पतला करने वाली दवाई ले रहे हैं, है ना, खासकर हाई ब्लड प्रेशर वाले फिर या दिल से संबंधित रोगों के लिए खून को पतला करने के लिए दवाई डॉक्टर देते हैं। अगर आप इस तरह की दवाई ले रहे हैं तो आपको हल्दी वाला दूध नहीं पीना चाहिए, क्योंकि हल्दी ऑलरेडी खून को पतला करता है और दवाई भी लेंगे, हल्दी वाला दूध पियेंगे तो ये नुकसान कर सकता है। इसके अलावा किसी को ब्लीडिंग की प्रॉब्लम रहती है, नाक से खून बह रहा है, है ना, पाइल्स है, खूनी बवासीर है, या फिर जिन महिलाओं को पीरियड्स का फ्लो बहुत ज्यादा है उन्हें हल्दी वाला दूध नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यह ब्लीडिंग को और बढ़ा देती है। इस गर्मी के मौसम में जैसे मैंने बताया कि हल्दी का इस्तेमाल सिर्फ आधी छोटी चम्मच ही करना है। क्वांटिटी का ध्यान रखें क्योंकि हल्दी की तासीर बहुत गर्म होती है, ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे तो आपको नुकसान भी कर सकता है।
इस तरह जितना क्वांटिटी मैंने बताया आपको, उतनी ही क्वांटिटी में आप इस गर्मी के मौसम में भी ले सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि और भी लोग इस जानकारी का फायदा उठा सकें। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू, जय हिंद।